किसान भाइयों नमस्कार, मैं हूं रामलाल धाकड़ और आप देख रहे हैं Smart Agriculture यूट्यूब चैनल। किसान भाइयों, इस समय पर कई क्षेत्रों में लहसुन की हार्वेस्टिंग शुरू हो चुकी है और आने वाले 15 से 20 दिनों के दौरान ज़्यादातर क्षेत्रों में लहसुन की हार्वेस्टिंग शुरू हो जाएगी। तो लहसुन का खेत खाली होने के बाद आपको उसे खाली नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि लहसुन की हार्वेस्टिंग के बाद भी आप गर्मियों में कई प्रकार की फसलें लगा सकते हो, जिन फसलों की खेती से आपको कम लागत में और कम दिनों में बहुत ही अच्छा मुनाफा मिल सकता है। तो इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसी फसलों के बारे में बताने वाला हूं, जिन फसलों की खेती आप लहसुन का खेत खाली होने के बाद कर सकते हो और उन फसलों से कम दिनों में बहुत ही अच्छा मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। तो वह तीन फसलें कौन-कौन सी हैं और उन फसलों की खेती किस प्रकार से करना चाहिए, इसकी पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक देखिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम जैसे ही नए वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। किसान भाइयों, चलिए अब बात करते हैं कि लहसुन का खेत खाली होने के बाद हमें कौन-कौन सी फसलों की खेती करना चाहिए। तो पहली फसल है मूंग। गर्मियों में mung ki kheti किसानों की पसंदीदा खेती है, क्योंकि mung ki kheti में ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता है और समय भी मात्र साठ पैंसठ दिनों का लगता है। जब आपके लहसुन का खेत खाली हो जाता है तब आप उसकी अच्छी तरीके से जुताई कर दीजिए। उसके बाद उस खेत में मूंग की बुआई कर दीजिए। बुआई करने के बाद पाँच से सात दिनों के अंतराल में उसकी सिंचाई करते रहे और अगर आपको कीट और फंगस का अटैक दिखाई देता है तो आप दो बार कीटनाशक और फफूंदीनाशक का स्प्रे कर दीजिए। और फिर साठ से पैंसठ दिनों में मूंग पक जाएगी तो फिर आप जल्दी से उसकी कटाई कर लेना और थ्रेसर से निकाल लेना। इस प्रकार से गर्मियों में mung ki kheti करने पर पाँच से छः क्विंटल प्रति एकड़ उत्पादन निकल जाएगा। तो किसान भाइयों, कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास पानी की पर्याप्त व्यवस्था है और आपके लहसुन का खेत जल्दी खाली हो जाता है तो आप मूंग की खेती करके भी अच्छा मुनाफा कमा सकते हो। और दूसरी फसल है सोयाबीन। गर्मियों में भी soyabean ki kheti की जा सकती है। जब आपका खेत खाली हो जाता है तब आप उसकी अच्छे तरीके से हकाई जुताई करें। उसके बाद अगर आपके पास गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट खाद उपलब्ध है तो उन खाद को डाल दीजिए और फिर एक एकड़ में 40 से 45 किलोग्राम बीज की बुआई कर दीजिए। अगर उन्नत किस्मों की बात करें तो आप जे एस बीस चौंतीस, के डी एस सात सौ छब्बीस और के डी एस सात सौ तिरपन जैसी वेराइटी को लगा सकते हो। वेराइटी को लगाने के बाद आप आवश्यकता अनुसार सिंचाई करते रहे और आपको दो बार कीटनाशक और फफूंदीनाशक का स्प्रे करना पड़ेगा। इसके अलावा अगर खरपतवार ज़्यादा उगता है तो बुआई के बाद भी आप खरपतवार नाशक का स्प्रे कर सकते हो।
और गर्मियों में सोयाबीन की फसल खरीफ सीजन के मुकाबला 10 दिन ज़्यादा जल्दी पक पकती है। मतलब कि आप 90 दिन की वैरायटी लगाओगे तो वह पिचहत्तर से 80 दिनों में ही पक जाएगी। और गर्मियों में सोयाबीन का एवरेज उत्पादन सात से आठ क्विंटल प्रति एकड़ तक भी निकल सकता है। तो आप गर्मियों में भी सोयाबीन की खेती करके अच्छा मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। तीसरी फसल है उड़द। गर्मियों में उड़द की खेती करना भी कमाई का अच्छा स्रोत है, क्योंकि उड़द की फसल को ज़्यादा समय भी नहीं लगता है और उड़द में ज़्यादा खर्चा भी नहीं करना पड़ता है। खेत खाली होने के बाद आप उड़द की बुआई कर सकते हो और बुआई के पंद्रह बीस दिनों के बाद एक बार यूरिया खाद डाल देना और अगर कीट और रोगों का अटैक दिखाई देता है तो आप कीटनाशक और फफूंदीनाशक का स्प्रे कर देना। उसके बाद साठ पैंसठ दिनों के आसपास उड़द की फसल पक जाएगी और फिर आप जल्दी से उसकी हार्वेस्टिंग कर लेना। इस प्रकार से आप गर्मियों में भी उड़द की खेती करके बहुत ही अच्छा मुनाफा प्राप्त कर सकते हो। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने आपको बताया कि लहसुन को निकालने के बाद आप कौन-कौन सी फसलें लगा सकते हो। इन फसलों के अलावा भी आप मूंगफली, ग्वार और तिल जैसी फसलें भी लगा सकते हो। तो किसान भाइयों, इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।